जय हिंद स्टूडेंट। चलिए आज हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, अपना क्रोमोसोम। हमारा आज का टॉपिक क्या है? क्रोमोसोम बोले तो गुणसूत्र। क्या बोलते हैं इनको? गुणसूत्र या क्रोमोसोम। देखिए क्रोमोसोम, क्रोमोसोम या इन्हीं को हम हिंदी में बोलते हैं गुणसूत्र। गुणसूत्र ये क्या होते हैं गुणसूत्र और क्रोमोसोम क्या है, ठीक है। आज जो आए हैं वो फायदे में रहेंगे, ठीक है, जो नहीं आए हैं उनको बता देना कि वीडियो देख लेंगे। तो क्रोमोसोम आपके गुणसूत्र जो हैं ये क्या होते हैं, देखिए कल मैंने आपको बताया था न्यूक्लियस। क्या बताया था? न्यूक्लियस। ऐसे आपका ये न्यूक्लियस स्ट्रक्चर मैंने कल आपकी बनाई थी, वीडियो में डायग्राम थोड़ा अच्छा सा नहीं डाला गया है लेकिन आप लोग देख लीजिएगा। कल मैंने आपको ऐसे डायग्राम बताया था, बताया था ना कल, ऐसे डायग्राम बताया था ना, हाँ। और ये होते हैं आपके क्या, ये होल पाए जाते हैं जिन्हें हम न्यूक्लियर पोर बोलते हैं। ये न्यूक्लियर पोर थे और इसके अंदर मैंने आपको बताया था ये आपका क्रोमेटिन नेट, ये आपका क्रोमेटिन नेट, क्रोमेटिन नेट वाले पार्ट से ही आपकी लगी हुई थी न्यूक्लियोलस, ठीक है ना, न्यूक्लियोलस। और आपका ये था न्यूक्लियोप्लाज्म, ये आपका क्या था पूरा न्यूक्लियोप्लाज्म। ऐसे डायग्राम कल मैंने बताया था, ये डायग्राम आपका पढ़ना था वीडियो में, ठीक है ना, ऐसे डायग्राम मैंने बताया था। जो आपका ये क्रोमेटिन नेट है, हम पढ़ाने जा रहे हैं क्रोमोसोम, तो क्रोमोसोम का फॉर्मेशन कौन करता है आपका? क्रोमे, क्रोमेटिन नेट। क्रोमेटिन नेट को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? गुणसूत्रीय जाल। क्या बोलते हैं? गुणसूत्रीय जाल। ये आपकी हिंदी में कहलाएंगे गुणसूत्रीय जाल, गुणसूत्रीय जाल कहलाएंगे। ये गुणसूत्रीय जाल किसके बने होते हैं? ये गुणसूत्रीय जाल बने होते हैं किसके? डीएनए के। किसके बने होते हैं? डीएनए। डीएनए जो कहलाता है deoxyribonucleic acid. DNA, DNA और आरएनए आपका क्या कहलाता है? न्यूक्लिक एसिड, ठीक है ना। न्यूक्लिक एसिड बोले तो आपका जो न्यूक्लियस के अंदर कैरियोलिम्फ में या केंद्रक द्रव में आपका पाया जाता है न्यूक्लिक एसिड। इसे हम डीएनए और प्लस आपका आरएनए, इन दोनों को एक शब्द देते हैं हम न्यूक्लिक, न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड नाम देते हैं। ये न्यूक्लिक एसिड के मिलने से ही आपका क्या बनता है? क्रोमेटिन नेट, गुणसूत्रीय जाल। ये गुणसूत्रीय जाल आपस में ऐसे उलझे होते हैं, काफी घने होते हैं, उलझे से जाल जैसी स्ट्रक्चर होती है।
यदि इनको अलग-अलग सेपरेट किया जाए, मतलब इनकी लेंथ तो काफी ज्यादा होती है, इन्हीं नेट के थ्रू, इन्हीं जाल के थ्रू जब इनको सेपरेट करके और इन्हें मिला करके, इकट्ठा ऐड करके, जोड़ करके, संघनित करके जो स्ट्रक्चर बनाई जाती है वो कहलाते हैं क्रोमोसोम। क्या कहलाते हैं? क्रोमोसोम। ये कहलाएंगे आपके क्रोमोसोम। कहना चाहिए क्रोमोसोम का निर्माण कहाँ से होता है? क्रोमोसोम का निर्माण डीएनए से ही होता है। डीएनए पहले क्रोमेटिन और क्रोमेटिन फिर आपके इकट्ठे संघनित रूप लेकर के क्या बनाते हैं? क्रोमोसोम। समझ में है ना? तो क्रोमोसोम डीएनए या कि क्रोमेटिन धागों के संघनित होने से, कंडेंसेंस होने से या उन, उनके इकट्ठे कम एडेड होने से बनी एक बड़ी स्ट्रक्चर होती है जो कि आपके क्या करती है, अनुवांशिक कैरेक्टर को लिए होती है और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होती है, ट्रांसफर होती है। समझ में आया ना? डीएनए, डीएनए में ही आपके क्या होते हैं, डीएनए में क्या होते हैं, नाइट्रोजनस बेस। अभी मैं बताऊंगी डीएनए को जब बताऊंगी तो नाइट्रोजनस बेस क्या होते हैं, एडीनिन आपने पढ़ा होगा, एडीनिन, गुआनिन, आपका साइटोसिन और थाइमिन, ठीक है ना। ये होता है डीएनए में। डीएनए में ये पाए जाते हैं नाइट्रोजनस बेस, ठीक है ना। और यदि आरएनए लेंगे तो थाइमिन की जगह हम क्या लेंगे, यूरेसिल लेंगे। ये, ये किसके लिए है, आरएनए के लिए। ये कहलाते हैं नाइट्रोजनस बेस। इन्हीं नाइट्रोजनस बेस से आपकी एक जेनेटिक यूनिट बनती है जिसे हम क्या बोलते हैं, जीन। क्या बोलते हैं, जीन। जीन जो कि कहलाती है आपकी अनुवांशिकी की इकाई, यूनिट ऑफ हेरिडिटी या जेनेटिक्स, ठीक है ना। ये जीन क्या करते हैं, आपके कोई भी, चाहे प्लांट हो, चाहे आपका फंगस हो, चाहे आपका एनिमल हो, कोई भी जीव जंतु हो, उसके लक्षणों को प्रेजेंट करता है, ठीक है ना। ये लक्षण आपके एक जीव से जब रिप्रोडक्शन होता है तो रिप्रोडक्शन के थ्रू आपका एक जीव से दूसरा जीव निर्मित होता है, तो यही जीन पेरेंट से क्या करते हैं, बच्चों में जाते हैं। समझ में आया ना? जैसे हम लोगों के जो लक्षण हैं, हम लोगों के भी लक्षण हमारे पेरेंट्स से आते हैं, समझ में है ना। तो इस तरह से ये जीन होते हैं। जीन का निर्माण कहाँ से होता है, नाइट्रोजनस बेस से। अतः जीन आपके कहाँ पर रहेंगे, डीएनए में भी रहेंगे, डीएनए से आपके क्रोमेटिन में भी जाएंगे और क्रोमेटिन से आपके क्रोमोसोम में भी आ जाएंगे। क्रोमोसोम में भी आपके जीन क्या होंगे, पाए जाएंगे। समझ में आ गया ना? चलिए अब हम इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं कि जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम को सबसे पहले किसने बताया है। क्रोमोसोम को आपका सबसे पहले आपके वैज्ञानिक आते हैं इन एटीन, इन एटीन एटीन में, 1818 में आपके आते हैं हॉफमिस्टर, ठीक है ना। ये आपके हॉफ, हॉफ, हॉफमिस्टर, सॉरी, हॉफमिस्टर, ये लिखेंगे हम हॉफमिस्टर, हॉफमिस्टर एंड आपके नेगेली एक आते हैं, कार्ल नेगेली, कार्ल नेगेली, ये वैज्ञानिक हैं दो, हॉफमिस्टर और कार्ल नेगेली। 1818 में आते हैं हॉफमिस्टर और कार्ल नेगेली। इन्होंने प्लांट में, प्लांट में आपका ये पता है, ये आपका क्या होता है, एंथर। क्या होता है ये, एंथर। ये एंथर होते हैं, जैसे ये आपके ये एंथर बने होते हैं और एंथर फिर ये फिलामेंट स्ट्रक्चर, तो ये जिसे हम क्या बोलते हैं, पुमंग, हिंदी में इसे पुमंग बोलते हैं, ठीक है ना। इसमें आपका ये पाए जाते हैं, इस ये, इसमें ये स्टामिन, स्टामिन भी बोल सकते हैं इंग्लिश में। तो इस तरह से आपके एक तंतु को हम स्टामिन बोलते हैं और इसमें आपके अंदर जो आपके पाए जाते हैं इनको बोलते हैं पॉलन ग्रेन। क्या बोलते हैं, पॉलन ग्रेन, पॉलन ग्रेन, या इन्हीं को हम बोलते हैं मेल गैमीट, मेल गैमीट जो कि प्लांट में कहलाते हैं, प्लांट के जो मेल गैमीट कहलाते हैं वो पॉलन ग्रेन। तो कार्ल नेगेली और हॉफमिस्टर ने प्लांट के पॉलन ग्रेन, प्लांट के पॉलन ग्रेन में आपका सबसे पहले क्रोमोसोम को देखा था। सबसे पहले ये जैसे पॉलन ग्रेन है, पॉलन ग्रेन का ये न्यूक्लियस रहेगा, तो न्यूक्लियस के अंदर जो धागे नुमा स्ट्रक्चर आपकी दिखी थी वो आपकी क्या कहलाती है, क्रोमो, क्रोमोसोम। तो क्वेश्चन आए यदि कि हॉफमिस्टर ने कहां से डिस्कवरी की थी, तो पॉलन ग्रेन से, पराग कण कहलाते हैं ये, पराग कण की कोशिका में सबसे पहले हॉफमिस्टर और कार्ल नेगेली ने क्रोमोसोम को देखा था। समझ में आया ना, कब, 1818 में। इसके बाद आपके आते हैं 1875 में। तो नेक्स्ट मैंने इंट्रोडक्शन बताया, किसने डिस्कवर किया, किसने नेम दिया, ठीक है ना। प्लांट में कैसे क्रोमोसोम होंगे, प्लांट में कैसे होंगे, प्लांट में लार्ज होंगे कंपेयर टू एनिमल। जो प्लांट के क्रोमोसोम होते हैं वो जंतु की अपेक्षा बड़े होते हैं। प्लांट में क्रोमोसोम की संख्या जंतुओं की अपेक्षा क्या होती है, कम होती है। समझ में आ गया ना। अब देखिए, जैसे यदि हम देखें कि मैनी टाइप ऑफ एनिमल में यदि हम देखें, जैसे प्लांट में देख लें, कुछ आपके प्लांट देख लें हम कि कुछ आपके प्लांट में क्रोमोसोम की नंबर देख लें। जैसे आप देखना plant, plant chromosome number, plant chromosome number कितनी है, तो देखना इसमें प्लांट क्रोमोसोम नंबर। कुछ कुछ प्लांट मैं बता देती हूँ जिनके मैं बोटेनिकल नेम भी बताऊंगी साथ में, ठीक है ना। वैज्ञानिक नाम, वनस्पतिक नेम आपके कहलाते हैं। जंतुओं में जूलॉजिकल नेम, जंतु आपके कहलाते हैं, जूलॉजी में पढ़ते हैं हम जंतुओं को, तो इसलिए उनके नाम को बोलते हैं हम जूलॉजिकल नेम, और प्लांट को हम बॉटनी में पढ़ते हैं इसलिए उनके नामों को बोलते हैं हम बोटेनिकल नेम। समझ में आ गया ना, वनस्पतिक नेम और आपके जंतु नेम। तो प्लांट के कुछ नेम मैं बता रही हूँ, जैसे देखना आपका गेहूं, क्या आता है, गेहूं, वीट, ठीक है ना, वीट, ये है गेहूं। गेहूं में कितने क्रोमोसोम पाए जाते हैं? गेहूं, गेहूं को जो वानस्पतिक नेम है वो कहलाता है ट्रिटिकम एस्टिवम। क्या कहलाता है? ट्रिटी, ट्रिटिकम एस्टिवम, एस्टिवम। हमेशा देखना एक जो फर्स्ट नेम होता है वो जेनेरिक नेम कहलाता है और दूसरा आपका कहलाता है स्पेसिफिक नेम। समझ में है ना? एक आपकी क्या करता है, एक आपकी वंश को, एक जाति को प्रकट करता है, ठीक है ना। तो इसलिए जो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर नामकरण की पद्धति कैरोलस लीनियस ने जो दी है, तो इसके अकॉर्डिंग फर्स्ट नेम कैपिटल में लिखा जाता है और जो जाति आपकी होती है उसका फर्स्ट लेटर स्मॉल से ही चलता है, तो जाति हमेशा छोटे लेटर में लिखी जाती है। समझ में आया ना? तो यह है ट्रिटिकम एस्टिवम। गेहूं में कितने क्रोमोसोम पाए जाएंगे? गेहूं में पाए जाएंगे 42। क्या पाए जाएंगे? 42 क्रोमोसोम। समझ में आ गया ना? जैसे आपका आता है जिया मेज, बोले मेज, मेज आपका कहलाता है मक्का। क्या कहलाता है? मेज। मेज का जो वनस्पतिक नेम है वो कहलाता है आपका जिया मेज, जिया मेज। तो जिया मेज में आपके पाए जाते हैं कितने? 20। कितने पाए जाते हैं? 20 क्रोमोसोम। ठीक है, आपका MPPSC में क्वेश्चन आया था आपका, अभी इस एग्जाम के पहले क्वेश्चन एक पूछा गया था, जीनोम क्या है, जीनोम क्या कहलाता है। तो जीनोम हम क्रोमोसोम से ही निकालते हैं। जैसे आपके क्रोमोसोम हमेशा कैसे होते हैं? डबल होते हैं। कैसे होते हैं? डबल। आपके क्रोमोसोम आपको पता ना, ऐसे आपके डबल, आपके ऐसे ये डबल ऐसे दोहरे धागों में भी पाए जाते हैं और ऐसे ये आपका एक जोड़ा आपका कहलाएगा क्रोमोसोम का। समझ में है ना? तो क्रोमोसोम का जो ये, इसे हम ऐसे डिप्लॉइड टू एन के फॉर्म में बोलेंगे। यदि इसका सिंगल हम बोले तो सिंगल को हम क्या बोलेंगे? एन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एन। जैसे हमारी पूरी बॉडी में कितने हैं? 46, 46 क्रोमोसोम बोले तो आपके 46 आपके क्रोमोसोम। यदि 46 का हम आधा कर दें तो आपका क्या हो जाएगा? 23। यदि क्वेश्चन, क्वेश्चन आए कि ह्यूमन का जीनोम क्या है तो 23 है जीनोम। इसी तरह मक्का का आ जाए कि जीनोम क्या है तो मक्का का जीनोम आपका 10 कहलाएगा, यहाँ आपका जीनोम 21 कहलाएगा। हाफ क्रोमोसोम नंबर ही किसी भी एनिमल या प्लांट की हाफ क्रोमोसोम नंबर को ही हम जीनोम कहते हैं। ये MPPSC प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ चुका है।
समझ में आया ना, ये ध्यान रखना। तो इसी तरह ये हो गया मेज। इसी तरह आपको पी, पी मटर आप बहुत पढ़ते हो, तो मटर का नाम है पाइसम सटाइवम। क्या है? Pisum sativum, sativum, Pisum sativum. Pisum sativum में आपके होते हैं 14, ठीक है, 14 क्रोमोसोम नंबर। पाइसम सटाइवम में 14 क्रोमोसोम नंबर होते हैं। समझ में आ गया। इसी तरह यदि हम देखें टोमेटो, ये है आपका टोमेटो, टोमेटो इसे हम बोलते हैं लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम। ये है आपका लाइको पर, यहाँ देखना स्मॉल एस बनाना है, स्मॉल एस रहेगा स्पीसीज में, स्मॉल जहां भी कैपिटल हो जाए उसे स्मॉल, स्पीसीज नेम में हमेशा स्मॉल लेटर रहेगा स्टार्टिंग में। तो ये आपका कहलाता है Lycopersicum, Lycopersicum esculentum, esculentum, Lycopersicum esculentum. इसमें भी आपके कितने होते हैं, यहाँ पर 24 होते हैं। कितने होते हैं? 24। लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम में आपके 24 होते हैं। ओराइजा सटाइवा में भी 24 होते हैं। ओराइजा सटाइवा चावल कहलाता है, राइस, ठीक है ना, राइस। यदि हम देखें राइस, ये देखो ये लिख लिया मैंने राइस, राइस को हम बोलते हैं, इसका botanical name Oryza, Oryza sativa, Oryza sativa. Oryza sativa में क्रोमोसोम की नंबर 24। और यदि हम जीनोम पूछे कि ओराइजा सटाइवा का जीनोम निकालिए तो कितना आ जाएगा? 12 आ जाएगा। समझ में आया ना। एक आपका टेरिडोफाइटा का प्लांट आता है आपका टेरिडोफाइटा ओफियोग्लोसम, एक आपका प्लांट है ओफियोग्लोसम, इसको लिख लीजिए पहले, लिख गया है, हटा दे, लिख लीजिए सभी। एक टेरिडोफाइटा प्लांट होता है, टेरिडोफाइटा प्लांट वो प्लांट कहलाते हैं जिनमें आपका रूट स्टेम लीफ तो बनती है लेकिन उसमें बीज नहीं बनते हैं, ठीक है ना। बिना बीज वाले जो आपके प्लांट कहे जाते हैं वो आपके कहलाते हैं थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। तो एक मैं टेरिडोफाइटा प्लांट बता रही हूँ जिसमें क्रोमोसोम की नंबर काफी ज्यादा है, उसमें क्रोमोसोम की नंबर है बारह सौ बासठ, ठीक है ना। हाँ और भी हाँ हो सकता है एक आध प्लांट और ले सकते हैं हम, वो टेरिडोफाइटा में ही आपके आ सकते हैं। तो इस तरह से एक टेरिडोफाइटा ओफियोग्लोसम आपका आता है, ओफियोग्लोसम में क्रोमोसोम की नंबर आपकी बारह सौ बासठ है, जो कि काफी ज्यादा है, अदर प्लांट से ज्यादा है। समझ में आना। तो यहाँ आप लिख सकते हैं टेरिडोफाइटा में प्लांट में बता रही हूं मैं, ओफियो ओफियो ग्लॉसम, ओफियोग्लॉसम रेटिकुलेरिस या रेटिकुलेरिया, ऐसा भी लिख सकते हैं इसकी स्पीसीज को, ओफियोग्लॉसम रेटिकुलेरिस भी या रेटिकुलेरिया भी लिखा रहता है, ठीक है ना, रेटिकुलस, रेटिकुलेरिया ऐसा। तो
नॉर्मल नेम है या फिर बायो वाला नेम ये ऑफियोग्लोसम?
ये ओफियोग्लॉसम जो है ये आपका वनस्पतिक नेम आपका बताया है, टेरिडोफाइटा प्लांट है ये, समझ में है ना। ये आपका प्लांट क्या है, टेरिडो, टेरिडोफाइटा। अब जैसे हम तो अपने आसपास ज्यादातर देखते हैं जिनमें आपके फूल बीज सब बनते हैं, ठीक है ना, तो वो सब आपके एंजियोस्पर्म या कि जिम्नोस्पर्म प्लांट देखते हैं। ये आपके ऐसे प्लांट हैं सीडलेस, ये आपके प्लांट क्या कहलाते हैं, सीडलेस, जिनमें बीज बनते ही नहीं है।
एग्जांपल कैसे मतलब कौन सा
ये मैंने टेरिडोफाइटा प्लांट एक बताया, इसका आपका ये साइन ऑफियोग्लॉसम आप नाम याद रख लो। और
पर मतलब ऐसा कौन सा ऐसा बीज रहित है?
बीज रहित आपके, ये देखिए जब हम क्लासिफिकेशन पढ़ाएंगे तो तीन आपकी कैटेगरी, तीन कैटेगरी ऐसे हैं जिनमें बीज नहीं पाए जाते। एक थैलोफाइटा जिसे हम एल्गी कहते हैं, एल्गी सुना है ना, आपकी पानी में हरी हरी फैलती रहती है, थैलस जैसे आपकी रहती है, तो चाहे अब उसको आप रूट बोल दो, स्टेम बोल दो, चाहे पूरी बॉडी बोल दो, उसमें थैलस के अलावा ऐसे चपटे चपटे आकार के अलावा कुछ नहीं होता, उसमें कभी सीड नहीं बनते हैं, समझ में आया ना। एक छाया प्रिय प्लांट कहलाते हैं, देखना कि गर्मी में भी छाया जहां नमी होगी वहां छोटे छोटे से आपके प्लांट पाए जाते हैं, बस उसमें स्टेम और पत्ती बस तक वो सीमित रहता है, उसमें फूल वूल और आपका बीज वीज कुछ नहीं बनेगा। वो आपके कहलाते हैं ब्रायोफाइटा। क्या कहलाते हैं, ब्रायोफाइट। मॉस और आपका, अ, ये, अ, मैंने आपका ब्रायोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, ये क्लासिफिकेशन आपका पढ़ाया था लास्ट क्लासेस में, तो वहां पूरा क्लासिफिकेशन में मैंने बताया, तो वो आपके ब्रायोफाइटा कहलाते हैं। ये छोटे होते हैं, सेंटीमीटर से लेकर के इनकी लेंथ मीटर से कम होती है, ठीक है, इनमें बीज नहीं बनते हैं। इसके बाद आते हैं आपके टेरिडोफाइटा प्लांट। टेरिडोफाइटा मीटर से आपके ज्यादा होते हैं, एक मीटर से दो तीन मीटर तक इनकी लेंथ होती है, लेकिन इनमें भी आपके क्या नहीं बनते हैं, सीड नहीं बनते हैं, ठीक है ना। तो आपके ये ऐसे तीन, तीन कैटेगरी में जब हम क्लासिफिकेशन प्लांट का पढ़ते हैं तो तीन आपके सीडलेस प्लांट आते हैं और दो आपके सीडेड प्लांट आते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म को हम बोलते हैं आवृत बीजी प्लांट, ठीक है ना, सॉरी अनावृत, अनावृत बोलेंगे कि जिसके चारों तरफ, सीड के चारों तरफ जब छिलका ना पाया जाए, जैसे ये छिलका है, आपने चना लिया तो चने के चारों तरफ छिलका होता है ना, तो ये सीड कोट, ये छिलका आपका पाया जा रहा है, तो ये आपका एंजियोस्पर्म कहलाएगा। क्या कहलाएगा? एंजियोस्पर्म, एंजियोस्पर्म प्लांट कहलाएगा। लेकिन यही ये देखो, ये सीड बस है, सीड बस और सीड के चारों तरफ आवरण ना हो तो वो आपका कहलाएगा आपका जिम्नो, जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म। ये कहलाएगा अनावृत बीजी और ये कहलाएगा आवृत बीजी। इसे हम बोलेंगे आवृत बीजी, मतलब बीज के चारों तरफ एक आवृत पाया जाए, आवरण पाया जाए, तो इसे आवृत बीजी और इसे बोलेंगे हम अनावृत बीजी प्लांट। जैसे साइकस, पाइनस, ये सब मैंने आपका बताया था, ठीक है। तो ये जिम्नोस्पर्म में वो आते हैं। तो ये आपका जो प्लांट बताया मैंने, ऑफियोग्लॉसम आपका रेटिकुलरिस वगैरह, इसमें आपकी जो क्रोमोसोम की नंबर होती है, क्रोमोसोम की नंबर आपका ये एक, अ, आपका 1262 बोले तो आपका बारह सौ बासठ क्रोमोसोम की नंबर आपकी पाई जाती है, ठीक है ना। जीनोम कितना हो जाएगा इसका?
Six thirty one, six thirty one.
631 इसका जीनोम कहलाए। जीनोम समझ में आ गया ना आप? जीनोम यदि आएगा कि अगुणित क्रोमोसोम नंबर, जो द्विगुणित होती है वो तो क्रोमोसोम नंबर कहलाती है, और अगुणित क्रोमोसोम नंबर को ही हम क्या बोलते हैं? जीनोम बोलते हैं। अगुणित मतलब द्विगुणित कहलाता है टू एन और अगुणित कहलाता है एन। तो द्विगुणित में जैसे आपका ये आएगा बारह सौ बासठ और अगुणित में आएगा ये छह सौ इकतीस, तो ये है जीनोम, इसे हम बोलते हैं जीनोम। जीनोम ये कहलाता है आपका जीनोम। समझ में आ गया? ठीक है। तो ऐसे आपके कुछ और भी आपके ऐसे कई प्लांट हैं। सेम इसी तरह आपके एनिमल में यदि हम देखें कि एनिमल में आपके एनिमल में एनिमल में क्रोमोसोम की number, animal chromosome number, animal में क्रोमोसोम नंबर जैसे सबसे पहले हम देखें एस्कैरिस, एस्कैरिस, एस्कैरिस में क्रोमोसोम की नंबर टू होती है। वहीं आपका प्लांट में सबसे कम नंबर कहाँ? फ-, फंगस में, म्यूकर, म्यूकर एक आपका फंगस कहलाता है, ये है आपका म्यूकर, म्यूकर आपका ये फंगस कहलाएगा, कवक कहलाएगा, ये फंगी है। इसमें क्रोमोसोम की नंबर टू होती है। ये प्लांट में, अ, प्लांट में नहीं आएगा, सॉरी, म्यूकर है ये आपका, जो कि आपका एक जीव है। तो म्यूकर में क्रोमोसोम की नंबर क्या होगी? टू होगी। समझ में आया ना? अब देखना एस्केरिस में मैंने क्रोमोसोम की नंबर क्या बताई है? टू बताई है। समझ में आ गया ना? यही आपकी यदि मैं लिखूं कैट, कैट डॉग है, कैट डॉग काउ, ये लिख दिया मैंने, यहाँ ह्यूमन मैन लिख दिया, तो इनमें क्रोमोसोम की नंबर सब जीवों में क्या है? अलग अलग है। जैसे कैट में देखा तो कैट में हमारा जो जीनोम, यदि हम बोले कि जीनोम लिखिए इसका, तो कैट का जो जीनोम होगा वो कितना होगा? वो नाइनटीन होगा। कितना होगा? नाइनटीन, क्योंकि इसमें जो क्रोमोसोम की नंबर होती है वो थर्टी एट होती है।
क्रोमोसोम की नंबर 38 होती है और 19 जो लिखा है ये मैंने जीनोम लिख दिया है। क्या लिख दिया है? जीनोम लिख दिया है। तो यहाँ आप ये, ये आप देखना, ये 38 है, ठीक है ना, ये 38 आपकी 38 है यहाँ पर कैट में। यही हम डॉग की बात करें तो डॉग में होते हैं 78। डॉग में कितने होते हैं? 78। यदि हम काउ की बात करें तो काउ में होते हैं आपके 60। काउ में कितने होते हैं? 60। यही हम अपनी बात करें, मनुष्य की बात करें तो मनुष्य में आपके कितने होते हैं? मनुष्य में कितने होते हैं? 46। अब ये आपके देखो 46। अब ये 46 या 78, 38 जो मैं आपको बता रही हूँ ये क्रोमोसोम की नंबर, तो अभी ये क्रोमोसोम भी बॉडी में जाकर के दो पार्ट में डिवाइड होंगे। एक तो आपके जो पूरी बॉडी में क्रोमोसोम पाए जाते हैं वो कहलाते हैं ऑटोसोम। क्या कहलाते हैं? ऑटोसोम, कायिक गुणसूत्र। इनको हम आगे चल के कितने पार्ट में डिवाइड करेंगे? दो पार्ट में। एक होंगे आपके 44 और दो आपके होंगे, एक तो ये 45 और ये 46, ऐसे। तो 44 जो क्रोमोसोम कहलाएंगे वो कहलाते हैं ऑटोसोम। क्या कहलाते हैं? ऑटोसोम। ऑटोसोम हिंदी में बोलते हैं इनको कायिक गुणसूत्र, कायिक गुणसूत्र या दैहिक गुणसूत्र। और जो आपके दो गुणसूत्र ये बने हैं 45 और 46 नंबर के, इनको हम बोलते हैं हेट्रोक्रोमोसोम या कि हम सेक्स क्रोमोसोम भी बोलते हैं इनको। क्या बोलते हैं? सेक्स क्रोमोसोम। और चूंकि ये मेल और फीमेल में अलग-अलग होते हैं, मेल में होते हैं ये, यदि इनकी बात करें तो मेल में होते हैं ये एक्स वाई, और यही यदि हम फीमेल की बात करें ये मेल है, और यदि हम फीमेल की बात करें तो फीमेल में होते हैं एक्स एक्स। तो इनकी नंबर जो होती है, इनकी नंबर आपकी मेल और फीमेल में चूंकि अलग-अलग टाइप की देखने को मिलती है, इसलिए इनको हम हेट्रो क्रोमोसोम भी बोल सकते हैं। समझ में आया ना? इन्हीं क्रोमोसोम को देख करके मेल और फीमेल का क्या होता है पता चलता है, मेल और फीमेल का निर्धारण किया जाता है। समझ में आया ना? तो ऐसे हर जीवों में क्रोमोसोम की नंबर जो होती है वो क्या होती है? अलग-अलग होती है। समझ में आया ना? यहाँ देखना मॉस्किटो, मॉस्किटो आता है मच्छर, क्यूलेक्स मच्छर सुना होगा आपने, ठीक है। तो मॉस्किटो मोस्टली आपका मॉस्क्यूटोज में यदि हम देखें, मॉस्क्यूटोज में आपकी छह होती है, क्रोमोसोम की नंबर कितनी होती है मॉस्क्यूटोज में? छह होती है। समझ में आ गया? यही हम चिंपांजी, चिंपांजी देखें, चिंपांजी में देखें तो 48 होती है। यदि हम मंकी में देखें, मंकी, मंकी में देखें तो 42 होती है। रैट में देखें तो भी आपकी 42 होती है।
रेट में भी आपकी कितनी होती है? 42 होती है। यदि हम हॉर्स में देखें, हॉर्स, हॉर्स में देखें तो आपकी 64 होती है, ठीक है। यही हम फ्रॉग में देखें तो फ्रॉग में होती है 76। कितना दिया गया है फ्रॉग में? नहीं, फ्रॉग में ज्यादा आएगी, सर्च करना देखना। मेढक में, फ्रॉग में, मेढक में 76 आएगी, 26 लिखा है, एक बार सर्च करके देख लेना, हो सकता है कुछ अपडेटेड किया गया हो, ठीक है। देखो फ्रॉग में क्रोमोसोम की नंबर आप लोग देख लेना, जो भी हो, मोस्टली आना तो यही चाहिए, बट हो सकता है कुछ अपडेट किया गया हो, चेंज किया गया हो कुछ, तो उसमें आप देख सकते हो, ठीक है। अब आप देखना यहाँ पर आपका एक प्रोटोजोआ है। प्रोटोजोआ जो जैसे अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना पढ़ा है ना हमने, यूनिसेलुलर पढ़ा है कि नहीं पढ़ा अपन? ये सब जीव जंतु जो क्या बताए मैंने, मल्टी सेलुलर, बहुकोशिकीय जीव, उच्च वर्गीय जीव बताए हैं मैंने, समझ में है ना। यदि हम देखें यहाँ पर एक आपका प्रोटोजोआ आता है, प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ ये ओलोकेंथा, ओलोकेंथा करके है इसका नाम, ओलोकेंथा, ये प्रोटोजोआ नाम बताया गया इसको। इसमें जो क्रोमोसोम की नंबर होती है वो 1600, 1600, कितना बता रहा है फ्रॉग का? तो इसमें 1600 तक होती है। कितनी होती है? 1600 तक होती है, जो कि आपका मल्टी सेलुलर एक ह्यूमन से भी, एक डॉग कैट जितने हम पढ़ते हैं उनसे कई ज्यादा गुनी है, और ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है ये, समझ में है ना। एक कोष की निम्न वर्गीय जीव है ये प्रोटोजोआ। कितनी है? 26 बता रहा है, कोई बात नहीं, यहाँ इसको कर लीजिए आप 26 कर लीजिए, ठीक है। चलिए, तो ऐसे ये बताएं मैंने जो क्रोमोसोम अपन पढ़ने वाले हैं, तो क्रोमोसोम की नंबर हर जीवों में क्या होती है? अलग अलग होती है। क्रोमोसोम की नंबर हर जीवों में अलग अलग होती है, और क्रोमोसोम के, अ, अ, क्रोमोसोम में ही आपके क्या पाए जाते हैं? जीन पाए जाते हैं, जो जीवों में लक्षणों का क्या करते हैं? निर्धारण करते हैं। एक जीन एक लक्षण को प्रेजेंट करता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, एक जीन एक साथ दो या दो से अधिक लक्षणों को भी आपका वो लक्षणों को प्रकट करता है, उसे हम बहु, अ, बहु लक्षणों वाला जीन हम बोलेंगे, पैलियोट्रॉपिक जीन टाइप में हम बोल सकते हैं उसे। देखना इसमें अब हम बताते हैं STRUCTURE OF CHROMOSOME. क्या बता रहे हैं? STRUCTURE OF CHROMOSOME.
जैसे अभी हमने टाइप ऑफ क्रोमोसोम में बताया, तो टाइप ऑफ क्रोमोसोम में ऑर्गेनिज्म में हमने दो टाइप अभी बता दिए। एक तो आपके क्या होते हैं, कायिक गुणसूत्र, और एक होते हैं लैंगिक गुणसूत्र, ठीक है ना। बोले तो ऑटोसोम और सेक्स क्रोमोसोम। इसके अलावा कुछ क्रोमोसोम की नंबर आपकी क्या होती है, ज्यादा भी होती है, मतलब साइज वाइज और क्रोमेटेड नंबर वाइज भी ज्यादा हो जाती है। उनको हम पॉलीटीन क्रोमोसोम और लैम्प ब्रुस क्रोमोसोम या बी क्रोमोसोम या आपके लैम्डा क्रोमोसोम, ऐसे कई नामों से और स्पेशल क्रोमोसोम को भी डिफाइन किया जाता है, ठीक है ना। जिसमें से पॉलीटीन, लैम्प ब्रुस क्रोमोसोम जो होते हैं वो आपके पूछे जा सकते हैं, समझ में आया ना। यहाँ देखना, अभी मैं आपको बता रही हूँ structure of, structure of, structure of chromosome, chromosome की संरचना, क्रोमोसोम की संरचना, गुणसूत्र की संरचना। यह है आपकी गुण सूत्र की संरचना। एक गुणसूत्र की संरचना कैसी होती है, क्या-क्या पाया जाता है, एक गुणसूत्र की संरचना में क्या-क्या पाया जाएगा, ठीक है। तो देखना, एक गुणसूत्र की संरचना हम बनाते हैं। एक गुणसूत्र की संरचना यदि हम बनाएं तो आपके ये कैसे दिखाई देंगे, ठीक है। आप लोग भी ऐसे डायग्राम बना लेना। देखो ये जो मैंने इस तरह आपका शेप जो बनाया है वो जैसे अपन ऐसे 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 नहीं बनाते हैं, ये एक थ्रेड और ये आपका ऐसे, ये, ये जैसे एक क्रोमोसोम, ये क्या है, एक क्रोमोसोम, ये एक क्रोमोसोम है। तो एक क्रोमोसोम ये कैसा आपका भरा रहेगा, तो इस क्रोमोसोम के चारों तरफ पहले आपकी एक लेयर पाई जाती है। क्या पाई जाती है, लेयर। क्या पाई जाती है, लेयर पाई जाती है। इस लेयर को ही हम क्या बोलते हैं, इस लेयर को बोलते हैं हम पेलिकल। ये प्रोटीनस लेयर होती है और इस लेयर को हम बोलते हैं पेलिकल। तो ये आपकी पेलिकल पाई जाती है। ये हो गई आपकी पेलिकल, इसे हम बोलते हैं पेलिकल। पेलिकल, पेलिकल को हम बोलते हैं क्रोमोसोम का आवरण। क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम, गुणसूत्रीय आवरण। हिंदी में डाल सकते हैं गुणसूत्रीय आवरण। ये हो जाएगा गुणसूत्रीय आवरण, ये हो गया गुणसूत्रीय आवरण, जो कि किसका बना होता है? प्रोटीन का बना होता है। ये प्रोटीनस पार्ट होता है, खाली प्रोटीन प्रोटीन का बना होता है। ये ज्यादातर आपका 99% इसमें प्रोटीन आपका ज्यादातर रहता है, तो प्रोटीनस कवर कहलाता है ये। अब इस कवर के अंदर यदि हम देखें कि जो क्रोमोसोम होता है, जिसे हम ऐसे ऐसे लिखते हैं ऐसे, तो ये एक, एक थ्रेड आपका क्रोमेटिड कहलाता है। क्या कहलाता है? क्रोमेटिड। तो ऐसे हम देखेंगे क्रोमेटिड, तो एक क्रोमेटिड को यदि हम देखें तो ये ऐसे आपका ये क्रोमेटिड है, ये आपका एक क्रोमेटिड, ये आपका ये एक क्रोमेटिड, ये आपका एक क्रोमेटिड, ये आपका दूसरा क्रोमेटिड, ये आपका दूसरा क्रोमेटिड। समझ में आ गया? ये दूसरा क्रोमेटिड। अब यदि हम देखें एक क्रोमेटिड को, जैसे ये एक क्रोमेटिड है, ये एक क्रोमेटिड को देखें तो इसके इस इसका भी यदि डिटेल देखें तो एक क्रोमेटिड ऐसे दोहरा होता है। कैसा होता है? ऐसे दोहरा दोहरा क्रोमेटिड होता है। एक क्रोमेटिड में दो पतले पतले धागे दिखते हैं। तो इस तरह से ये एक क्रोमेटिड है, और यदि इस, इस एक क्रोमेटिड को खोला जाए तो ये कैसा दिखेगा? डबल दिखेगा। समझ में आ गया ना? तो ऐसे इसमें आपका ऐसा क्वाइलेड ये दोहरा होता है, एक क्रोमेटिड में डबल धागा आपका ये पाया जाता है, ऐसा क्वाइलेड आपका ये डबल धागा पाया जाता है। इसी तरह इसमें अब ये कितने धागे हो गए आपके पेलिकल के अंदर बताओ? चार धागे, मतलब टेट्राक्रोमेटिड हो गया। ये कैसा हो गया? टेट्राक्रोमेटिड हो गया। समझ में ना? बोले तो दो क्रोमेटिड के अंदर दो पतले और धागे, तो पहले तो आपका ये, ये एक चीज हो गया आपका क्रोमेटिड, इसे हम बोलेंगे क्रोमेटिड, क्रोमेटिड। और एक क्रोमेटिड में जो दो आपके धागे दिखे इसे और ये आपके येलो वाले को, दोनों को हम बोलेंगे क्रोमोनिमा। क्या बोलेंगे? क्रोमोनिमा, क्रोमोनिमा, ये हो जाएगा क्रोमोनिमा, क्रोमोनिमा, ये हो गई क्रोमोनिमा। क्रोमोनिमा ही जब आपके ये कुंडलित होते हैं तो वहां नाइट्रोजनस क्षार यूनिट आपकी पाई जाती हैं, उन यूनिट को हम बोलते हैं जीन, क्रोमोनिमेटा बोलेंगे। समझ में ना? तो यहाँ पर आपकी कुछ नाइट्रोजनस ऐसे आपकी क्षार जैसी स्ट्रक्चर ऐसे बोले तो दाने के नुमा में कुछ कुछ आपकी ये संरचनाएं देखने को मिलती है, बीड लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलती हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं? जीन। तो इस तरह से आपके क्रोमोनिमा में आपकी दाने नुमा स्ट्रक्चर जो पाई जाती हैं उन्हें हम बोल सकते हैं क्रोमो, क्रोमोनिमा, मियर भी बोल सकते हैं, क्रोमोमियर या क्रोमोनिमेटा भी बोल सकते हैं, क्रोमोमियर या क्रोमोनिमेटा। और यही क्रोमोमियर एक तरह के क्या होते हैं, जीन कहे जाते हैं। ये आपके एक तरह के क्या है, जीन है। क्रोमोमियर में अनुवांशिक सूचनाएं आपकी जो इस लिए हैं, इन्हीं को हम जीन भी बोल सकते हैं। समझ में आया ना? अब आप देखना कि जब दो क्रोमेटिड आपके ये आते हैं, जैसे ये क्रोमोसोम का ये अंदर से पेलिकल के अंदर से आपके यहाँ आते हैं, तो एक जगह ये सकरा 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 पार्ट बनाया मैंने, बनाया ना, तो यहाँ आपके ये सकरे हो जाते हैं। तो इस सकरे पार्ट को हम क्या कहते हैं, यहाँ पर आपका ये, ये जैसे आपका ऐसा बनाया मैंने ऐसा, और फिर आपका यहाँ पर ये मैंने सकरा कर दिया, फिर आपका ये ऐसे आपका फूला पार्ट, और फिर आगे चल करके ये सकरा हो गया, फिर आपका ये ऐसे फूल गया। तो ये जो सकरा पार्ट है, यहाँ पर क्रोमेटिड बहुत पास पास आ जाते हैं। यहाँ दोनों क्रोमेटिड, ये धागा और ये धागा यहाँ आकर के क्या हो जाएंगे, ऐसे बहुत पास पास आ जाते हैं। तो यहाँ जो आपकी ये स्ट्रक्चर बनती है, जहां पर दोनों क्रोमेटिड आपके पास पास आ जाते हैं, इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं सेंट्रोमियर। क्या बोलते हैं? सेंट्रोमियर। ये आपकी कहलाएगी सेंट्रोमियर। क्वेश्चन आए कि आपके क्रोमेटिड गुणसूत्र के जो धागे होते हैं आपस में किससे जुड़े होते हैं, तो सेंट्रोमियर से जुड़े होते हैं। ठीक है, दो क्रोमेटिड आपस में जिस स्थान पर मिलते हैं या जिस स्थान पर जुड़ते हैं उस प्लेस को हम सेंट्रोमियर कहते हैं। क्या कहते हैं? सेंट्रोमियर। तो इस तरह से आपकी सेंट्रोमियर, एक क्रोमोसोम में सेंट्रोमियर की नंबर एक या दो आपकी हो सकती है। समझ में आया ना? तो इस तरह से ये सेंट्रोमियर है, ये सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर को ही हम क्या बोलते हैं? प्राइमरी कंस्ट्रक्शन। क्योंकि सकरा हो जाता है, क्रोमोसोम का भाग यहाँ पर आकर के सकरा हो जाता है, इसीलिए हम इसे primary, primary construction, primary construction भी बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं? प्राइमरी कंस्ट्रक्शन। ठीक है, प्राइमरी कंस्ट्रक्शन हो गया। अब देखना, फिर यहां से आपके ये सकरे भाग से वापस अगेन क्रोमोसोम आपका चौड़ा होता है और आपका नीचे की ओर आता है और दोबारा फिर वो सकरा हो जाता है, दोनों क्रोमेटिड फिर पास पास आ जाते हैं। तो ये आपका सेकंड सेंट्रोमियर कहलाएगा। क्या कहलाएगा? सेकंड, ये आपका second centro, second centromere, second centromere, या इसी को हम बोलेंगे secondary construction, secondary construction, secondary construction, secondary construction. ज्यादातर सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन वाले पार्ट से ही आपका क्या पाया जाता है? एनओआर। एनओआर क्या है बताया ना मुझे, कल मैंने समझाया था। एनओआर जब किसी क्रोमोसोम में सेकंड कंस्ट्रक्शन देखने को, हाँ, न्यू न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन रीजन, जहां पर न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होता है, मतलब क्रोमोसोम का ऐसा भाग जहां पर न्यूक्लियस लगी होती है उसे हम बोलते हैं एनओआर, बोले तो न्यूक्लियर, न्यूक्लियर या न्यू, न्यूक्लियोलस भी लिख सकते हो, ठीक है ना। न्यूक्लि-, न्यूक्लियर नहीं, न्यूक्लियोलर, न्यूक्लियोलर या न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियर तो आपका केंद्रक कहलाएगा, न्यूक्लियोलर या न्यूक्लियोलस, ठीक है। यहां आप लिखेंगे न्यूक्लियोलर, ये लिख सकते हो, या कि फिर न्यूक्लियोलस, एल यू एस कर दो, न्यूक्लियोलर या कि न्यूक्लियोलस, बोले तो केंद्रिका, केंद्रिका का आपका क्या हो रहा है, इस जिस स्थान से केंद्रिका लगी होती है उस स्थान को एनओआर बोलते हैं। समझ में आया ना। तो न्यूक्लियोलर और ओ से है ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन और आर फॉर कहलाता है रीजन, आर फॉर रीजन। समझ में आया ना। तो केंद्रिका हमेशा सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन में देखने को मिलती है। क्रोमोसोम के जो सेकंड कंस्ट्रक्शन होता है, जो सेकंड सेंट्रोमियर होता है, वहां पर आपकी लगी होती है। समझ में आ गया। अब देखना, अब जो केंद्रिका का ज्यादातर हम देखें कि केंद्रिका आपके किस किस क्रोमोसोम में ज्यादातर देखने को मिलती है, तो आपका ये है थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू, यहां पर ज्यादा देखने को मिलती है केंद्रिका इन क्रोमोसोम। ये क्रोमोसोम क्या है हमारे, ऑटोसोम क्रोमोसोम है। तो ऑटोसोम क्रोमोसोम में जो आपकी सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन है वो ज्यादा बनते हैं, इसलिए न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजेशन आपका यहाँ पर ज्यादा स्पष्ट क्लियर देखने को मिलता है। बाकी किसी क्रोम जो दूसरे आपके जो जैसे सेक्स क्रोमोसोम है या एक दो तीन चार पांच आपके ऐसे बीच में हैं, तो उनमें आपके देखने को मिल भी सकती है और नहीं भी मिल सकती है। समझ में आ गया। चलिए अब देखते हैं हम सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन के आगे वाला जो क्रोमोसोम का ये वाला पीछे का भाग है, ये आपका कहलाता है सैटेलाइट। क्या कहलाता है? सैटेलाइट या सेट। जिस, जिस भी क्रोमोसोम में सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन के आगे का क्रोमोसोम वाला पार्ट आपका पाया जाता है उसे हम सेट क्रोमोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं? सेट क्रोमोसोम। तो यहाँ कुछ चीजें मैं साफ कर दूं, ठीक है। यहाँ देखना, ये मैं साफ कर रही हूँ यहाँ पर, और ये वाली चीजें आपको बता रही हूं मैं। ये है आपका, ये देखिए, ये, ये वाला पार्ट बताया मैंने, ये तो क्रोमोसोम आपका ये ये सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन के आगे जो जाता है तो इस वाले पार्ट को हम बोलते हैं क्या? सैटेलाइट, सैटेलाइट, सैटेलाइट। या इसी को हम जिस जिस भी क्रोमोसोम में सैटेलाइट पाया जाता है उस क्रोमोसोम को हम बोलते हैं सेट क्रोमोसोम, सेट क्रोमोसोम। सभी में सेट पाया जाए ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है, किसी किसी में ये हो भी सकता है कि जब आपका सेकेंडरी सेंट्रोमियर बनेगा तभी तो सेट क्रोमोसोम आगे आएगा, जिसमें सेकेंडरी सेकेंडरी सेंट्रोमियर नहीं होगा उसमें सेट नहीं आएगा। समझ में आ गया? अब देखना आपका ये जो क्रोमेटिड या आपका सेंट्रोमियर ये जो सब भरा हुआ है, तो ये पेलिकल के अंदर आपका कुछ कुछ आपका लिक्विड पार्ट भी रहेगा और ये धागे नुमा आपकी ये स्ट्रक्चर है। तो इस तरह से क्रोमेटिड और लिक्विड सभी को मिलाकर के एक साथ क्या बोलते हैं हम? मैट्रिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स। ये क्रोमोसोम का क्या होता है? मैट्रिक्स। मैट्रिक्स के अंदर आपके दोहरे, आपके पहले दो और फिर उन दो में भी देखेंगे कि सिंगल सिंगल धागों को भी देखा जाए तो ये डबल होते हैं। इस तरह मैट्रिक्स में चार धागे दिखाई देते हैं। बोले तो क्रोमोनिमा जो होते हैं वो आपके चार होते हैं और क्रोमेटिड जो होते हैं वो दो होते हैं। समझ में आ गया? अब आपका जो ये क्रोमोसोम जहां से स्टार्ट हुआ था तो ये आपका पोलर पार्ट कहलाएगा, ध्रुवीय क्षेत्र, ठीक है ना। ये है, ये है ध्रुवीय क्षेत्र ही है, तो आगे पीछे ऊपर नीचे ध्रुवीय पोलरिटी देखी जाती है। तो जैसे ऊपर वाला हमने बता दिया, तो यहाँ भी एक आपका छोटा पार्ट लगा होता है। यहाँ भी क्रोमोसोम के आपके ध्रुवीय क्षेत्र में एक और क्रोमोसोम का छोटा पार्ट लगा होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? टीलोमियर। क्या बोलते हैं? टीलोमियर। ये ये ऐसे, ये ऐसे अटैच करना बाहर से, ये ये आपका कहलाएगा टीलोमियर। इसे हम बोलेंगे टीलोमियर, ये कहलाता है टीलोमियर। टीलोमियर क्रोमोसोम के ध्रुवीय वाले भाग में या टर्मिनल पार्ट में ऊपरी सिरे पर क्रोमोसोम के अतिरिक्त एक और छोटी संरचना पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं टीलोमियर। क्या बोलते हैं? टीलोमियर। इसमें पाया जाता है टीलोमरेज एंजाइम। क्या पाया जाता है? टीलोमरेज, टीलोमरेज एंजाइम। ये है आपका एंजाइम, टीलोमरेज एंजाइम। ये टीलोमरेज एंजाइम क्या करता है? राइबोन्यूक्लिक प्रोटीन, ठीक है ना, राइबोसोम जो प्रोटीन बनाता है ना, तो ये आपका आर एन राइबोन्यूक्लियो प्रोटीन बनाता है, राइबोन्यूक्लियो प्रोटीन का निर्माण करता है। राइबोसोम की प्रोटीन बनाने में टीलोमरेज एंजाइम हेल्प करता है और ये पाया जाता है टीलोमियर में।
इसके अलावा ये टीलोमियर एक क्रोमोसोम से दूसरे क्रोमोसोम को जुड़ने नहीं देता है। जहां भी टीलोमियर आएगा वहां पर दूसरा, जैसे इसी तरह का दूसरा क्रोमोसोम आ जाए तो यहाँ नहीं जुड़ेगा, इसके बगल से जरूर आ जाएगा लेकिन इससे नहीं जुड़ेगा। क्यों? क्योंकि टीलोमियर रोकने का कार्य करता है। एक क्रोमोसोम में दूसरा क्रोमोसोम आकर के जुड़ने ना पाए, इसीलिए टीलोमियर आपका पाया जाता है। और जहां भी टीलोमियर नहीं होगा वहां दो क्रोमोसोम के अटैच होने की संभावना रहती है। समझ में आ गया ना? तो इस तरह से ये क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर है। क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर में मैंने आपको पेलिकल बताया, सबसे पहला फर्स्ट पार्ट कि क्रोमोसोम के चारों तरफ पाया जाने वाला जो प्रोटीनस आवरण होता है उसे हम बोलते हैं गुणसूत्रीय आवरण। ये चारों तरफ पतली झिल्ली के रूप में पाया जाता है। इस झिल्ली के अंदर देखें हम तो आपका अर्ध तरल और धागे नुमा संरचना देखने को मिलता है। तरल भी कुछ पाया जाता है और कुछ आपका थ्रेड जैसे सॉलिड पार्ट में भी आपका पाया जाता है। तो इस तरह से इस पूरे झिल्ली के अंदर पाए जाने वाले मटेरियल को मैट्रिक्स कहते हैं। इस मैट्रिक्स में दो क्रोमेटिड होते हैं, पहले आपके दो धागे देखने को मिलेंगे, ठीक है ना, तो इन्हें क्रोमेटिड बोलते हैं। अब हर क्रोमेटिड में दो धागे और होते हैं, एक क्रोमेटिड में दो धागे और पाए जाते हैं। जैसे ये देखना, ये ऐसे, ये आपका ये ये इसे हम बोलेंगे क्रोमेटिड। क्या बोलेंगे? क्रोमेटिड। लेकिन इसमें देखो एक ये है और एक ये, दो धागे हैं ना, तो ये एक क्रोमेटिड है, इसे बोलेंगे हम क्रोमेटिड, ये क्रोमेटिड। अब क्रोमेटिड डबल धागों से जो बना है तो ये धागों को हम बोलते हैं क्रोमोनिमा। क्या बोलते हैं? क्रोमोनिमा। तो ये हो जाएगा क्रोमोनिमा। समझ में आ गया? और इस तरह एक क्रोमोसोम में कितने क्रोमेटिड हैं? दो क्रोमेटिड हैं। और कितने क्रोमोनिमा हैं? चार। समझ में है ना? क्रोमोनिमा में ही आपके क्या पाए जाते हैं? क्रोमोनिमा में ही ये ब्लू ब्लू कलर के जो मैंने बताए हैं नाइट्रोजनस बेस आपके जहां पाए जाते हैं, तो नाइट्रोज क्रोमोमियर, क्रोमोमियर या इन्हीं को हम बोलते हैं जीन। समझ में है ना? ये नाइट्रोजनस बेस होते हैं, एडीनिन, ग्वानिन, ऐसे आपके ये क्षार होते हैं और क्षारों से ही मिलकर के जीन बनते हैं। हमारी बॉडी में तीस हजार जीन पाए जाते हैं। पहले के साइंटिस्ट बताते थे अस्सी हजार से एक लाख तक आपके बताते, एक लाख बीस हजार तक बताते, लेकिन दैट टाइम में ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग जो ह्यूमन में सर्च किया गया है जीन की नंबर्स को, तो तीस हजार बताई गई है। कितनी बताई गई है? तीस हजार। समझ में ना? और हर जीन का लक्षण अलग अलग होता है। जैसे कोई जीन हमारे कलर को प्रेजेंट कर रहा है कि हम गोरे हैं कि काले हैं, ठीक है ना। कोई जीन हमारी हाइट को प्रेजेंट कर रहा है, कोई जीन हमारे नेचर को प्रेजेंट कर रहा है, कोई जीन हमारा आ, हमें क्या पसंद है, ठीक है ना, खाने में, पीने में, देखने में, पहनने में, ये सब आपके लक्षण होते हैं जीवों के।
तो इन लक्षणों को यही हमारा जेनेटिक मटेरियल ही प्रेजेंट करता है। समझ में आया ना? आंखें कैसी हैं, आंखों का कलर क्या है, बालों, बाल कैसे हैं, करली हैं, सीधे हैं, कैसे हैं, गंजे हैं कि हैं बाल, ये सब आपके जो लक्षण होते हैं, ये सब लक्षणों को यही आपके नाइट्रोजनस बेस यूनिट आपकी प्रेजेंट करती हैं, जिन्हें हम बोलते हैं क्या, जीन बोलते हैं। समझ में आ गया ना? तो इस तरह से ये होती है आपकी क्या, क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर। समझ में आई क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर? अब देखिए, हम्म, कल करते हैं क्यों? हाँ, कल संडे को क्लास है, क्योंकि आपकी थर्सडे को अभी आए तो है नहीं भैया, क्यों छोड़ रहे हो अभी? थोड़ा सा और सुन लो, थोड़ा और देखो, वो आ जाएंगे अभी चार पांच मिनट में, पांच मिनट और देखो, ठीक है? पांच मिनट में मैं दो चीज और बता देती हूँ यहाँ पर, फिर छोड़ देंगे, ठीक है? लेट लगी है ना, अभी डिस्टर्ब ही हो गया था आपका। यहाँ देखो मैंने आपको बताए हैं, एक आपका आता है न्यूक्लियोसोम मॉडल, ये आता है आपका न्यूक्लियोसोम। ये आपका न्यूक्लियोसोम क्या कहलाता है, न्यूक्लियोसोम किसे कहते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है ये न्यूक्लियोसोम, ठीक है ना। न्यूक्लियोसोम आपका कहलाता है यूनिट ऑफ क्रोमेटिन, ये आपका unit of chromatin, unit of chromatin, ठीक है। Unit of chromatin is called the, is called the nucleo, nucleosome. Nucleosome क्या है कि गुणसूत्रीय जाल की इकाई कही जाती है, या कहना चाहिए गुणसूत्र की भी इकाई हम बोल सकते हैं, ठीक है। जैसे ये क्रोमेटिन नेट आपके ऐसे जाल के रूप में है ना, ये जाल के रूप में, नेट के रूप में, तो यदि इसका थोड़ा सा पार्ट, ये जाल नुमा थोड़ा सा पार्ट ले लें तो ये आपका क्या कहलाएगा, न्यूक्लियोसोम कहा जाएगा। ये जाल बना है ना, जाल के एक छोटे से पार्ट को मैंने ले लिया तो इसे हम क्या बोलेंगे, न्यूक्लियोसोम बोलेंगे, ठीक है। आपके वैज्ञानिक आते हैं ऑलिन, ऑलिन साइंटिस्ट आते हैं, ऑलिन। ऑलिन ने न्यूक्लियोसोम की स्ट्रक्चर को कैसे बताया आपका, बीड लाइक, मणि, मणिकाकार बताया। जैसे बीड होते हैं, मोती की माला जैसी होती है, बीड लाइक, ठीक है ना। तो हम बोले मणिकाकार, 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 मणिकाकार संरचना, संरचना बताई किसकी, न्यूक्लियोसोम की। न्यूक्लियोसोम की जो स्ट्रक्चर बताई है ऑलिन ने, वो बताया है बीड लाइक या मणिकाकार बताई है। समझ में आया ना।
ये हो गया आपका, लिख लिया। अब देखना, इसके बाद आते हैं आपके वैज्ञानिक Kornberg, Kornberg and Thomas, Kornberg and Thomas, Korn sorry Kornberg and Thomas. Kornberg और थॉमस ने इसका न्यूक्लियोसोम मॉडल दिया है। न्यूक्लियोसोम मॉडल, न्यूक्लियोसोम मॉडल किसने दिया है? कॉर्नबर्ग और थॉमस ने। न्यूक्लियोसोम मॉडल कॉर्नबर्ग और थॉमस ने दिया है। न्यूक्लियोसोम में आखिर होता क्या है? न्यूक्लियोसोम में आपने देखा होगा कि न्यूक्लियोसोम का जो फॉर्मेशन होता है वो किससे होता है आपका? डीएनए से। किससे होता है? सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? डीएनए। डीएनए, अब कितने डीएनए? डीएनए एक आपका ये जैसे आपका नेट बना हुआ है, ये नेट, और नेट का हमने ये थोड़ा सा पार्ट ले लिया, ये ये तो इतने में तो डीएनए पता चलेगा बहुत सारा होगा, ठीक है ना। तो जो डीएनए में जो बेस पेयर होते हैं, बेस पेयर बोले तो नाइट्रोजनस बेस, जिन्हें हम एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन ये सब बोलते हैं। जैसे एक डीएनए के स्ट्रक्चर देखते हैं तो उसमें हम टेन पेयर बताते हैं, टेन पेयर आपके नाइट्रोजनस बेस पाए जाते हैं आपके। लेकिन यदि एक न्यूक्लियोसोम है तो उसमें नाइट्रोजनस बेस कितने होंगे? लगभग 200 बेस पेयर, 200 बेस पेयर आपके डीएनए के 200 बेस पेयर लेते हैं हम न्यूक्लियोसोम में। समझ में आ गया? प्लस लेते हैं हम प्रोटीन, कौन सी? Histone protein, histone protein, histone protein. और क्या लेते हैं हम हिस्टोन प्रोटीन के अलावा? डीएनए लिंकर, डीएनए को जो जोड़ने के कार्य किए जाते हैं, जैसे आपका लाइगेज एंजाइम, लिंकर कहलाते हैं एंजाइम, जो जोड़ने और काटने का काम करें वो आपके, तो लिंकर जोड़ेगा, ठीक है ना। और जो इंडोन्यूक्लियेज वगैरह होते हैं वो क्या करते हैं? काटने का कार्य करते हैं। तो यहाँ एंजाइम कुछ लिया जाएगा, तो इसलिए इसे बोला गया है DNA linker, DNA linker, DNA linker. और आपकी यहाँ जो हिस्टोन प्रोटीन ली गई है, हिस्टोन प्रोटीन कितने प्रकार की होती है? कल बताया था मैंने, कितने प्रकार की? हिस्टोन और नॉन हिस्टोन। और हिस्टोन के भी कल मैंने प्रकार बताए थे। न्यूक्लियर प्रोटीन होती है दो प्रकार की, एक हिस्टोन एक नॉन हिस्टोन। और फिर मैंने हिस्टोन के भी प्रकार बताए थे कि हिस, हाँ कौन कौन से, हाँ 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 वेरी गुड, ठीक है ना। तो यहाँ जो हिस्टोन प्रोटीन है, यहाँ हमें कौन कौन लेना है, H two A, H two B और एच थ्री और आपका एच फोर। और जो आपका एच वन लेना है, एच वन भी आपका आएगा, लेकिन एच वन यहाँ बाद में लिखना है हमें। हिस्टोन वन जो है, हिस्टोन वन ये आपका बाद में लिखना है, यहाँ पर हिस्टोन ही है, लेकिन यहाँ हम जब स्ट्रक्चर बताएंगे तो मोस्टली आपके ये जुड़े होते हैं साथ में, ये चारों ऑक्टागोनल स्ट्रक्चर बनाते हैं न्यूक्लियोसोम की, समझ में आया ना। तो इस तरह से दो सौ बेस पेयर आपके क्या होते हैं, nitrogenous base, histone protein, DNA linker और एच वन। एच वन को हम सीलिंग प्रोटीन ऑफ न्यूक्लियोसोम कहते हैं, न्यूक्लियोसोम की सीलिंग प्रोटीन कहा जाता है इसे, ठीक है। यदि डायग्राम देखेंगे हम तो डायग्राम इसका कैसा बनेगा, ये देखना आप, यहां देखना, ये हो जाएगा H two A, H two A, H two B, H two B, ये हो जाएगा H three, H three, H four, H four और ये हो जाएगा आपका एच वन, ठीक है ना। ये आपकी हिस्टोन प्रोटीन है। अब डीएनए के जो धागे हैं, जो नाइट्रोजनस बेस आपके होते हैं, वो आपके कैसे जुड़ते हैं, तो वो आपके ऐसे बिल्कुल क्वाइलेड, ऐसे जैसे आपका ऐसा नहीं होता, ऐसे ऐसे, ये ऐसे ऐसे आपका इनसे लिपटा रहेगा। तो जैसे देखना, ये हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं इसको ऐसे, जैसे ये आपका ऐसे आएगा, फिर आपका यहां से ऐसे निकलेगा, फिर आपका जैसे ये ऐसे आया और ये आपका ऐसे क्वाइलेड हुआ, ये ऐसे निकला, ठीक है, ऐसे बीच से, ऐसे ये ऐसे बीच से आपका, ऐसे यदि डायग्राम को नहीं काटें तो ऐसे आपका ऐसे क्वाइलेड रहेगा, फिर ये ऐसे झुकेगा और फिर इसे अंदर लेगा, तो ऐसे स्ट्रक्चर कुछ कहना चाहिए जो हिस्टोन है, हिस्टोन इसके अंदर आएगी। और ये क्या है, डीएनए थ्रेड है, जो क्रोमेटेड है आपके, ये वो है जो नाइट्रोजनस बेस से। तो इस तरह से ऑक्टागोनल स्ट्रक्चर बनती है इसकी। ऑक्टागोनल क्यों? क्योंकि देखना ये है आपके एक दो तीन चार पांच छह, ये ये चार ये और चार ये, चार चार आठ हो गए। जो एच वन है ये एच वन अलग रहती है, ठीक है। इसमें मेन आपका जो ये मैंने बताया है H two A, H two, H two A, H two B, H three और एच फोर और इंटू टू, तो चार चार का दो करेंगे तो आठ, और प्लस हो जाएगा ये DNA base pair, DNA base pair, फिर हो जाएगी डीएनए लिंकर, डीएनए लिंकर, और फिर हो जाएगी आपकी क्या, फिर हो जाएगी आपकी एच वन। तो ये H one, H one DNA को, डीएनए धागों को H two A, H two B, H three, H four से इस तरह से जोड़ने, जोड़े रखने का कार्य करती है, इसलिए इसे हम सीलिंग प्रोटीन कहते हैं। क्या कहते हैं? सीलिंग। यहाँ लिंकर जैसा वर्क दिखा रही है आपकी एच वन, तो इसे सीलिंग, इसलिए इसको थोड़ी अलग टॉप पर बनाया जाता है, इसको क्वाइलेट के साथ में नहीं रखा जाता है। तो इस तरह से ये न्यूक्लियोसोम कहलाता है, न्यूक्लियोसोम मॉडल आपका, जो कि आपका कॉर्नवर्ग, कॉर्नवर्ग सॉरी कॉर्नवर्ग वर्ग और आपका थॉमस ने दिया है, समझ में आया ना। और जो न्यूक्लियोसोम होता है वो एक आपका क्रोमेटिन का क्या होता है, यूनिट कहा जाता है। क्रोमेटिन या क्रोमोसोम की जो इकाई कही जाती है उसे हम बोलते हैं न्यूक्लियोसोम। न्यूक्लियोसोम में डीएनए, डीएनए के कितने base pair, 200 base pair, histone protein और आपका एक लिंकर आपका एंजाइम रहेगा, जैसे लाइगेज वगैरह भी वहां लिखा जा सकता है, और एच वन आपकी अलग से प्रोटीन अलग लिखेंगे उसको, क्योंकि वो सीलिंग का वर्क करती है। तो इस तरह से न्यूक्लियोसोम मॉडल आपका कंप्लीट होता है, ठीक है, ठीक है। अब कल हम नेक्स्ट आपका बताएंगे डीएनए को, थोड़ा बताएंगे हम डीएनए स्ट्रक्चर, और फिर हम आ जाएंगे आपका ब्लड में। डीएनए, अभी डीएनए के स्ट्रक्चर आपकी अलग से पूछ सकता है, डीएनए का स्ट्रक्चर मैं बताऊंगी, डीएनए के स्ट्रक्चर, जैसे ये तो न्यूक्लियोसोम क्रोमोसोम स्ट्रक्चर बताइए, अभी डीएनए के स्ट्रक्चर वॉटसन क्रिक मॉडल पढ़ा होगा आपने, पढ़ा है? 1953 में वॉटसन और क्रिक ने डबल हेलिक्स डीएनए का मॉडल दिया था। तो एक डीएनए में जो एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन है, ये कैसी इनकी स्ट्रक्चर होती है, कितने बॉन्ड पाए जाते हैं, एडिनिन कब बोलते हैं, थाइमिन कब बोलते हैं, ये सब बताऊंगी कल मैं। तो डीएनए की डिटेल स्ट्रक्चर जो फैट एफ मिस्चर ने दिया, फेडरिक मिस्चर। यहाँ हॉफ मिस्चर बोला है, यहाँ ये जो थे क्रोमोसोम को दिया है वो हॉफ मिस्चर है और वहां फेडरिक मिस्चर है, वहां अलग है, वो फेडरिक मिस्चर है वहां पर। तो फेडरिक मिस्चर के बाद फिर वॉटसन और क्रिक आए थे वैज्ञानिक, जिन्होंने डीएनए का बेस्ट मॉडल, जिसे हम डबल हेलिक्स मॉडल कहते हैं, तो उस मॉडल को कल बताएंगे हम डीएनए की स्ट्रक्चर को। ठीक है, इसे क्लोज करो। जय हिंद।